आज हम Karl Pearson's coefficient of correlation का अभ्यास करने वाले हैं। Now when it comes to this topic, in this topic exam में एक न्यूमेरिकल आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। Now when it comes to the numerical of this topic, तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मूला समझने की ज़रूरत है और वो फॉर्मूला ये है। अगर तुम ये फॉर्मूला समझ गए तो इससे ये पूरा का पूरा न्यूमेरिकल तुम्हें ईजिली आ जाएगा। फिर बस कैलकुलेशन पार्ट लेफ्ट होता है वो तुम ईजिली कैलकुलेटर की मदद से कैलकुलेट कर सकते हो। अब ये हमारा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना चालू कर देते हैं। क्वेश्चन के अंदर दिया गया है कैलकुलेट कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन और ये डेटा दिया गया है। अब तुम्हें सबसे पहले क्या करना है, जो ये हॉरिजॉन्टल डेटा दिया गया है इसको वर्टिकली अरेंज करना है, जो कि हमने यहाँ पे कर दिया है, राइट। इसके बाद हमें सारी की सारी वैल्यूज निकालनी है। ये सारी की सारी वैल्यूज क्यों निकालनी है? ये सारी की सारी वैल्यूज इसीलिए निकालनी है ताकि इन सारे के सारे वैल्यूज को है कि हम समेशंस निकाल सके और उन समेशंस को यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करके आंसर निकाल सके, राइट। अब हम इस टेबल को सॉल्व करना चालू कर देते हैं। अगर मैं कैलकुलेट करते बैठा बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मेरे नोट्स के अंदर मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा है, तो मैं नोट्स से पढ़ के यहाँ पे तुम्हारे सामने लिख दूंगा। जो समझने वाला पार्ट है मैं तुम लोगों को समझा दूंगा, ठीक है। अब वर्टिकली लिख दिया है, अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले x square, what do you mean by x square? मतलब ये हमारा एक्स का कॉलम है, तो इसका मतलब फाइव का स्क्वायर that is twenty five, nine, nine का स्क्वायर that is eighty one, thirteen का स्क्वायर, अभी थर्टीन का स्क्वायर क्या है, थर्टीन का स्क्वायर is one sixty nine, उसके बाद सेवनटीन का स्क्वायर is two hundred and eighty nine और उसके बाद ट्वेंटी वन का square is four hundred and forty one, right. Next y का स्क्वायर, ये हमारा y का कॉलम है, ट्वेल्व का स्क्वायर that is one hundred and forty four, twenty का स्क्वायर is four hundred, twenty five का स्क्वायर इज सिक्स हंड्रेड and twenty five, उसके बाद थर्टी थ्री का स्क्वायर इज one thousand and one zero eight nine, thirty five का square is one two two five, right. Next x y, this into this, x into y मतलब this into this, twelve into five that is sixty, twenty into nine that is one eighty, twenty five into thirteen, twenty five into thirteen that is three hundred and twenty five, right. Thirty three into seventeen, thirty three into seventeen is five hundred and sixty one, twenty one into thirty five, twenty one into thirty five is seven hundred and thirty five, right. अब इन सारे के सारे लोगों के समेशन हम निकालेंगे, that is summation of x. अगर तुम इन सारे के सारे लोगों को ऐड करोगे तो तुम्हें मिलेगा सिक्सटी फाइव। उसके बाद समेशन ऑफ वाई, अगर तुम इन सारे के सारे लोगों को ऐड करोगे तो तुम्हें मिलेगा one hundred and twenty five, okay. Next, अगर तुम इन सारे के सारे लोगों को ऐड करोगे that is summation of x square, तो समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर मतलब अगर तुम इन सारे के सारे नंबर्स को ऐड करोगे तो तुम्हें मिलेगा one zero zero five. Summation of y square, अगर तुम इन सारे के सारे लोगों को ऐड करोगे तो तुम्हें मिलेगा थ्री फोर एट थ्री।
ठीक है। एंड अगर तुम इन सारे के सारे लोगों को ऐड करोगे, मतलब summation of X Y is equal to 1861। अब हमें क्या करना है, हमें सिंपली एक ही चीज करनी है, विच इज इन सारे के सारे वैल्यूज को यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देना है। तो अभी what do you mean by n, मतलब नंबर ऑफ यूनिट्स, 1 2 3 4 5, 5, तो यहाँ पे 5 into summation of X Y. What the hell is summation of X Y? Summation of X Y is 1861 minus summation of x, summation of x is 65 into summation of y is 125, उसके बाद अपॉन n यानी कि 5, summation of x square, what the hell is summation of x square? 1005, 1005 minus summation of x, summation of x क्या है? 665, सो 65 और उसका स्क्वायर ये अंदर ही आएगा, और यहाँ पे n यानी कि 5, summation of y square, summation of y square that is 3483, 3483, and ये ब्रैकेट नहीं देते यहाँ पे, इसके पे ये पे इंटू लिखते। क्या करेंगे इतने सारे ब्रैकेट्स का, राइट? अचार तो डालना नहीं है ब्रैकेट्स का, तो ब्रैकेट जितने कम हो सके उतना अच्छा। और minus summation of y, what that is summation of y, 125, 125 baby, and oh god 25 और उसका स्क्वायर, ठीक है। अब इसको डालो कैल्सी में, तो अभी हमारा कैल्सी है, यहाँ पे सारे के सारे जितने वैल्यूज थे इस कैल्सी के अंदर हम डालने वाले हैं। तो 5 into 1861 minus 65 into 125 upon under root 5 into 1005 minus 65 square, okay, and बाहर आएंगे इंटू वापस दूसरा अंडर रूट, इसके अंदर है 5 into 3483 minus 125 का स्क्वायर, ठीक है। तो आंसर इज 0.986। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि हमारा फाइनल सोल्यूशन है, यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अभी हमारा होमवर्क प्रॉब्लम है, मैं ये चाहता हूँ कि ये प्रॉब्लम तुम सॉल्व करो और मुझे कमेंट सेक्शन में इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताओ। अगर तुम्हें प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए नहीं आ रहा है तो टेंशन मत लो, नोट्स के अंदर आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व किया हुआ विद सोल्यूशन मिल जाएगा। ये हमारा प्लेलिस्ट है, इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने आपके लिए सारे के सारे लेक्चर्स इस सब्जेक्ट के अवेलेबल करके रखे हैं। Thank you so much.